गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल jobswalebhaiya में। जैसा कि आप लोगों को पहले से पता है कि इस चैनल पे आप लोगों को आईटीआई अनुदेशक से संबंधित या फिर cti से संबंधित भी छोटी सी छोटी और बड़ी से बड़ी जानकारियाँ मिल जाती हैं। वैसी ही एक काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी आपके बीच में आज लेकर आया हूँ, जो कि बिहार आईटीआई अनुदेशक भर्ती से संबंधित है। और ये काफ़ी ज़रूरी है आप लोगों को जानना, क्योंकि ये जो अपडेट आया है निकल के, ये काफ़ी ज़रूरी है, काफ़ी महत्वपूर्ण है सभी कैंडिडेट्स के लिए। और जो पहले से कार्यरत हैं गेस्ट फैकल्टी, जो गेस्ट टीचर कार्यरत थे, उनके लिए भी ये जानना ज़रूरी है। वैसे उन लोगों को पर्सनल ईमेल पे मिल गया होगा, लेकिन अगर नहीं मिला है तो वो लोग भी देख सकते हैं। तो सबसे पहले जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे नए हैं, मेरे चैनल को ज़रूर subscribe कर लें, क्योंकि जैसा मैंने पहले भी बोला है कि आप लोगों को छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी अपडेट इस चैनल पे मिल जाती है, तो आगे भी मिलती रहेगी। तो अगर आप चाहते हैं कि आप किसी भी अपडेट्स को मिस ना करें और सही सही तरीके से जानें, तो आप इस चैनल को ज़रूर subscribe करें, like करें और बेल आइकन बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। तो आज हम लोग बात करेंगे जो अपडेट आई है निकल के उसके बारे में, और जो बिहार में ये वैकेंसी जो है आईटीआई अनुदेशक की वो कब तक आएगी, इसको लेकर भी काफ़ी कुछ आप लोगों को आज बताना है मुझे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा है कि बिहार सरकार श्रम संसाधन विभाग की तरफ से ये लेटर जारी किया गया है। 17 अप्रैल को ही जारी किया गया था, लेकिन ये वेबसाइट पे नहीं डाला गया था। तो कॉलेज के थ्रू मुझे जो कॉलेज को ईमेल कॉपी आता है या फिर काफ़ी जो दोस्त हैं हमारे मित्रगण हैं, उन्हीं के सहायता से आप लोगों के बीच में ये पेश कर रहा हूँ। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि कार्यालय आदेश, इसमें क्या आदेश किया गया है ये काफ़ी ज़रूरी है आप लोगों को जानना। तो ये देखिए, पढ़ते हैं, चलिए देखते हैं क्या लिखा हुआ है। तो एतद द्वारा कार्यालय आदेश संख्या 125 दिनांक 16 अप्रैल 2020 में आंशिक संशोधन करते हुए अतिथि अनुदेशकों का कार्यकाल 11 माह उनका समयावधि दिनांक 10 अप्रैल 2020 के समाप्त हो जाने के कारण उक्त आदेश से उन्हें ऑनलाइन डिजिटल लर्निंग रिसोर्स के माध्यम से प्रशिक्षण कार्य से वंचित किया जाता है। इस कार्यालय के आदेश संख्या 125 दिनांक 16 अप्रैल 2020 के अतिथि अनुदेशकों का प्रतिवेदन शून्य समझा जाएगा। तो प्राचार्य औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान वीरपुर की तरफ से, मतलब ये सभी आईटीआई कॉलेज जितने हैं सबको ये लेटर मिल गया होगा, लेकिन ये वीरपुर का लेटर है जो आप लोगों के बीच में सामने सामने दिखाया है मैंने। तो बात करते हैं ये कहना क्या चाहते हैं। देखिए, एक्चुअली ये है कि जो इन लोगों का जो कार्यकाल था ग्यारह माह का, वो समाप्त हो चुका है 10 अप्रैल 2020 को।
तो आगे जो ऑनलाइन डिजिटल लर्निंग रिसोर्स के माध्यम से प्रशिक्षण कार्य देना था इन लोगों को, उससे इन लोगों को वंचित किया जाता है। वंचित किया जाता है और आगे भी कुछ है इसमें, ये देखिए क्या कह रहा है प्रतिलिपि में कि अतिथि अनुदेशकों औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान वीरपुर को सूचनार्थ एवं अनुपालनार्थ। दूसरा, ग्रुप अनुदेशकों अनुदेशकों संविदा अनुदेशकों औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान वीरपुर के को सूचनार्थ एवं अनुपालनार्थ उन्हें आदेश दिया जाता है कि अतिथि अनुदेशकों के स्थान पर अतिरिक्त प्रशिक्षण कार्य के प्रभार में रहेंगे। अब देखिए यहाँ पे स्पष्ट ये है, बात निकल के सामने आई है कि जो भी अतिथि अनुदेशक थे उनको वंचित किया जाता है, जो ऑनलाइन क्लास चालू किए जाएँगे ये लॉकडाउन के कारण से जो भी है, तो उन लोगों को वंचित किया जाता है क्योंकि उन लोगों का ग्यारह माह माह का जो कार्यविध अवधि था, कार्यकाल था, वो समाप्त हो चुका है। तो अब जो उसके बाद जो यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है ये कि जो वहाँ पे पहले से कार्यरत हैं, जो संविदा पे हैं या फिर ग्रुप अनुदेशक हैं या अनुदेशक हैं पहले से प्रशिक्षण संस्थान में, वो लोग उनका कार्यभार संभालें। और नीचे वाला लाइन जो यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है ये यहाँ पे यहाँ पे ये कह रहा है कि अनुदेशकों का प्रतिवेदन शून्य समझा जाएगा, लेकिन मतलब ये है कि उनकी जो सैलरी जो उनको मिलती थी अब वो इस दिनांक से उन लोगों को वो जारी नहीं की जाएगी, यानी कि उनका समाप्त हो चुका है। तो अच्छी बात नहीं है उन लोगों के लिए, लेकिन अच्छी बात इसलिए नहीं है कि उन लोगों का जो इस स्थिति में उन लोगों को इस यहाँ से वंचित किया जाता है, आईटीआई से उनका कार्य समाप्त हो रहा है। लेकिन दूसरी अच्छी बात जो वैकेंसी आने वाली है उसके लिए ये अच्छी है। तो देखिए दोस्तों, सबसे बड़ी बात यह है कि काफ़ी दिनों से आप लोगों को पता है कि अखबार में या फिर बहुत सारी अपडेट्स निकल के आ रही थी कि वैकेंसी आने वाली है और नहीं आ पा रही है। तो बात यह है कि और उसके साथ ही साथ सबसे ख़राब बात ये रही हमारे बीच की जो ये कोरोना वायरस के कारण से जो लॉकडाउन हो गया, तो जो भी अपडेट्स निकल के आने वाले थे वो नहीं आ रहे हैं। तो अभी फ़िलहाल जो आपका ये थोड़ी रियायत मिली है, कार्य कार्यालय जो भी बिहार सरकार के हैं वो खुल गए हैं फिर से, पचास परसेंट जो स्टाफ है उसमें कार्यरत है, तो इसलिए ये जो भी थोड़ा बहुत अपडेट आ रहा है निकल के वो आएगा। तो बात करते हैं कि वैकेंसी कब आएगी। तो दोस्तों वैकेंसी आप लोग थोड़ा सा धैर्य धारण करें, क्योंकि ये जो वर्ष है इसी वर्ष चुनाव होने हैं और चुनाव से पहले तो आप लोगों को पता ही है कि किसी भी सरकार को वैकेंसीज ज़रूर देती है, कोई भी गवर्नमेंट हो, किसी भी सरकार की अगर अगर जिस वर्ष उनका चुनाव होना होता है तो वो ज़रूर वैकेंसी निकालती है। और ये बात अलग करके अगर देखते हैं तो दूसरी बात ये है कि जो आपका जो गेस्ट फैकल्टी कार्यरत थे उनका ये कार्यकाल समाप्त हो चुका है। तो अब जो ग्यारह सौ के आसपास जो कुल कार्यरत थे पहले से सभी I T I colleges में, उनमें से और संख्या कमी हो जाएगी। जो ये जो 500 के आसपास जो गेस्ट फैकल्टी थी ये भी कम हो जाएँगे, तो बचेंगे 400 या 500 ही। तो उनसे पॉसिबल नहीं है कि ये क्लास ले पाएँ पूरे जो एक सौ बावन I T I सात निश्चय के तहत जो खुली है उसमें जो भी अध्ययन कार्य है वो सुचारू रूप से चल सके, ऐसा संभव नहीं है। तो इसलिए आप एकदम हंड्रेड परसेंट ये जान लें कि ये चुनाव से पहले तक ये आपकी वैकेंसी आ जाएगी और हो सकता है कि चुनाव के बाद तक ही प्रक्रिया पूरी हो जाए, लेकिन हो जाएगी। काफ़ी दिन से बाधा बना हुआ था तो आप लोग घबराएँ बिल्कुल नहीं, थोड़ा सा धैर्य धारण करें, आप तैयारी करते रहें, कोई भी दिक्कत होती है तो मुझसे ज़रूर संपर्क करें, मुझे कमेंट करें यार, किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत होती है तो मैं आपको पूरी हेल्प करूँगा। सिलेबस से लेके अगर आपको कुछ भी चाहिए, इसका स्टडी मटेरियल तक मैं तैयार कर रहा हूँ और आप लोग के बीच जल्दी ही पेश करूँगा। किसी भी ट्रेड की अगर आपको चाहिए तो मुझसे संपर्क करेंगे, मैं आपको पूरा मदद करूँगा। जैसा कि सिलेबस की बात करते हैं तो जो 2013 में पेपर हुआ था या फिर 16 में जो नोटिफिकेशन आई थी उसके अनुसार तो यहाँ पे काफ़ी सिंपल सा है कि 100 प्रश्न पूछे जाते हैं, वो भी केवल ट्रेड से पूछे जाएँगे, इससे बाहर कोई भी प्रश्न नहीं होगा। और जो प्रश्न का लेवल होता है उसके बारे में मैं ज़रूर आप लोगों को बताऊँगा, जिक्र करूँगा, आगे की वीडियोस बनाऊँगा उसमें। तो आप मेरे चैनल से ज़रूर जुड़े रहें। कोई भी छोटी सी छोटी इंपॉर्टेंट से और बड़ी सी बड़ी भी जो भी जानकारी होती है मैं आपके सामने ज़रूर लेकर आता हूँ। तो इसलिए आपका ज़रूरी है इस चैनल से जुड़े रहना कि आपको आगे भी काफ़ी सारी अपडेट्स मिलती रहे, जो कि बिल्कुल सटीक और सही जानकारी मैं लेकर आपके बीच आता हूँ। ऐसा नहीं है कि कुछ भी लेकर के आया और बोल के चला गया, ऐसा कुछ नहीं है। जो प्रूव्ड होता है, जिसका कुछ प्रमाण होता है, वैसी ही बातें मैं करता हूँ। तो कुछ बातें जो पता चली हैं कि वैकेंसी आने वाली हैं, वो चुनाव वर्ष इसी साल आ सकती हैं। आ सकती है, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि काफ़ी दिनों से सुनते आ रहा हूँ कि आने वाली आने वाली है, इसलिए आप लोगों को दिलासा से कंफर्म नहीं बताऊँगा कि आएगी ही नहीं आएगी, लेकिन फिर भी आप लोग एकदम धैर्य धारण करें, बिल्कुल आएगी वैकेंसी। थोड़ा सा और वेट कर लें, इतना दिन से वेट करते आ रहे हैं तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना। आप लोग भी इतना तो होशियार ज़रूर हैं कि आप समझ जाएंगे कि बिना शिक्षक के कोई भी कार्य जो है, जो विद्यालय का कार्य है, मतलब कि अध्ययन कार्य, वो हो ही नहीं सकता है और बच्चे जो है एडमिशन लेंगे ही लेंगे। तो ये पॉसिबल नहीं है कि बिना शिक्षक के वहाँ पे अध्ययन कार्य सुचारू रूप से चलाया जा सके। तो वैकेंसी तो आनी ही आनी है। अभी थोड़ी सी दिक्कत ये होगी कि जो गेस्ट फैकल्टी में कार्यरत थे उन लोग, वो लोग अभी जाके थोड़ा सा प्रोटेस्ट करेंगे, लेकिन अभी नहीं कर सकते हैं क्योंकि अभी लॉकडाउन की स्थिति है और कहीं भी पब्लिकली वो जमा नहीं हो सकते। तो देखते हैं कुछ दिन, दो चार दिन में कुछ और ज़रूर कुछ होने वाला है, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि वो लोग तो शांत बैठेंगे नहीं। जो भी पहले से गेस्ट फैकल्टी कार्यरत थे वो लोग ज़रूर कुछ प्रोटेस्ट करेंगे या फिर देखते हैं, उसका अपडेट अपडेट आपको जल्दी मिल जाएगा। इसीलिए आप मेरे चैनल से जुड़े रहें और मेरे अगली वीडियो का इंतज़ार करते करें और बिल्कुल धैर्य धारण किए रहे हैं कि जो भी वैकेंसी आने वाली है वो पक्का आएगी और उसके बारे में कोई भी सिलेबस से लेकर स्टडी मटेरियल तक जो भी चाहिए होगा मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। तो चलिए मेरे अगले वीडियो तक आप वेट करिए और मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया आप लोगों ने तो ज़रूर subscribe करें, like करें, share करें। तब तक के लिए धन्यवाद। अगले वीडियो के लिए तब के लिए।